और दोस्तों कैसे हो आप लोग? उम्मीद है सब बढ़िया से होंगे। मॉर्निंग जो है 5:30 में हुई है और उठते ही जो है ये कॉपर के तांबे के बॉटल में रखा हुआ पानी, हाँ अब की आपने कुछ चीज़ें याद दिलाई थी, उनको मैं फॉलो कर रही हूँ कि वुडन सरफेस के ऊपर रखना है, तांबे के ही ग्लास में पीना है या फिर कांच के ग्लास में। तो ये जो है तांबे का ग्लास, कॉपर का ग्लास था मेरे पास, लेकिन हम भूल जाते थे और जो हाथ में आता था उसी से पीते थे। लेकिन अब की मैंने याद करने के लिए एक ट्रिक फॉलो करी है जो कि अभी आपके संग शेयर करेंगे। साथ में बहुत सारे फ्रेंड्स ने कहा था बैठ के पिया करिए, खड़े खड़े पीने से आपके घुटनों में प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप सही कह रहे हो। मेरी जो दादी थी ये भी हमेशा कहती थी कि पानी जो है हमेशा बैठ के पीना चाहिए, खड़े होके नहीं पीना चाहिए, नहीं तो पेट निकल आता है। वो ये लॉजिक देती थी। बहरहाल लॉजिक कुछ भी दे रही हूँ, लेकिन जो है जो चीज़ अच्छी है, फ़ायदेमंद है, उसको ज़रूर फॉलो करना चाहिए। चाहे आप लाइफ के किसी भी फेस में हो, चाहे आप थर्टी इयर्स के हो या फिफ्टी इयर्स के हो या सिक्सटी इयर्स के हो, जो भी चीज़ अपने फ़ायदेमंद के लिए है उसको दोस्तों किसी भी उम्र में उस आदत को डालने से चूकना नहीं चाहिए। तो यहाँ पर जो है महाशय जी के लिए मैंने चाय बना दी है, वो जो है वॉक के लिए, मॉर्निंग वॉक के लिए रेडी हो गए हैं और मेरा काम है उनको चाय दे देना। तो ये लो भाई, चाय की तो महक सूंघते हैं तो मेरा मन कर जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, पानी पी करके भी दोस्तों पेट भर जाता है। अच्छा, जो बोलते हैं कि इसको जो वुडन सरफेस के ऊपर रखना चाहिए जो कॉपर का पानी है, वो दोस्तों इसलिए कहते हैं क्योंकि जो कॉपर का जो पानी होता है वो चार्ज्ड वाटर रहता है। तो किसी भी चार्ज्ड चीज़ को सीधे सर अर्थ के ऊपर नहीं रखनी चाहिए, ज़मीन में नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि अर्थिंग की प्रॉब्लम होती है। इसलिए वुडन कोई भी चीज़ हो उस पर रख देना चाहिए, ज़्यादा अच्छा है। चाहे टेबल रख लो, कुछ भी रख लो, मेरे वहाँ पर चॉपिंग बोर्ड सामने रहता है तो मैं रख लेती हूँ। तो यहाँ पर वॉक के लिए निकल के जा रहे हैं और सुबह सुबह जो है वॉक हो जाती है तो ऐसा लगता है दिन भर का एक बहुत बड़ा कोटा निपट गया है मेरा। इन बच्चों को देख करके बहुत अच्छा लगता है कि सुबह सुबह ये भी आए हैं। और आप माहौल देखिए कितना सुंदर, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि इसे जंगलों में है। पहली बारिश के बाद ही दोस्तों बिल्कुल पेड़ पौधों में एक खूबसूरत सी हरियाली आ जाती है। वॉक पूरी हो गई है और यहाँ पर थोड़ी देर बैठ करके पसीना वगैरह हम लोग मतलब वो कर लेते हैं, सुखा लेते हैं। अच्छा लगता है थोड़ी देर यहाँ के माहौल में बैठे रहते हैं। तो ये महाशय जी जल्दी ही आपको फिर से इनसे कभी बात करवाएंगे। वॉक हो गई है दोस्तों फिर हमारी।
हमने जो है अपनी आदत डालने के लिए दोस्तों क्या ऐसे क्या था ना, मैं दो चीज़ भूल जाती थी। एक तो कहते हैं ना बासी मुंह पानी पीना है, मतलब ब्रश नहीं करना चाहिए, पानी ऐसे ही पीना चाहिए ताकि जो रात भर का मुंह में जो भी सलाइवा रहता है वो पानी के साथ आपके पेट में जाए तो वो अच्छा होता है, बेनिफिशियल होता है आपके पेट के लिए। उसमें बहुत सारे बैक्टीरियाज रहते हैं जो कि गुड बैक्टीरियाज होते हैं। और मेरी आदत थी कि सीधे बिस्तर से उठो, वॉशरूम जाओ, ब्रश करो, फिर पानी पियो। तो अब मैंने ये क्या करा है कि वो जो कॉपर वाला जो मेरा ग्लास था उसको मैंने अपने बेड के बगल में रख लिया है। जहाँ मैं चश्मा उतार के रखती हूँ ना, मैं बिल्कुल वहीं बगल में रख लिया है। जैसे ही सवेरे उठ करके मैं अपना चश्मा पहनती हूँ तो तुरंत मुझे ग्लास दिख जाता है और मेरे दिमाग में तुरंत आ जाता है कि मुझे पानी पीना है पहले। तो देखिए छोटी-छोटी सी आदतें ऐसे कहते हैं किसी चीज़ से जोड़ जोड़ करके हम लोग को याद रखनी पड़ती है। तो बहरहाल मियाँ महाशय जी जो है नहा धो लिए हैं, चलकर अब इनके लिए ब्रेकफास्ट तैयार किया जाए, इसी में हम भी कर लेंगे। आज जो है बड़ा क्लाउडी वेदर है, अब देखो छत में जाने को कब होता है मेरा, अभी तो मैं गई नहीं हूँ तो अभी जाऊँगी इसके बाद। पहले पानी डालने का टाइम था लेकिन देखा मौसम थोड़ा वैसा हो रहा है तो हमने कहा ऑलरेडी पानी पड़ ही गया होगा। आज दोस्तों आपको हम एक प्याज का पराठा बताएंगे। देखिए एक सिंपल कहने में प्याज का है लेकिन वो बहुत टेस्टी लगता है खाने में, उसमें थोड़ा सा twist है और वो twist से उसका नया टेस्ट हो जाता है बिल्कुल। तो यहाँ पे एक मैंने मीडियम साइज़ की प्याज ले ली है। आटा जो है मैंने एक, एक डेढ़ कटोरी आटा, तो ये इतना आटा मेरे लिए हो जाता, काफ़ी हो जाता है। तो यहाँ पर प्याज को मैंने कद्दूकस नहीं करा, महीन महीन काटा है। आप चाहो तो कद्दूकस भी कर सकते हो, पीस भी सकते हो। तो यहाँ पर जो है प्याज मिला दिया है, ये इसमें जो थी कसूरी मेथी है, हरी मिर्च मिला दी है और यह टेस्ट के हिसाब से नमक। अब उसमें दोस्तों twist है ये अचार का मसाला। कोई भी आपके पास अचार हो तो आप उसका मसाला डालिए, जितना भी निकाल सकते हो, ज़्यादा डालोगे और चटपटा बनेगा। कसूरी मेथी थोड़ी सी कम पड़ रही थी तो मैंने कहा और डाल देते हैं, क्योंकि धनिया तो इस समय हमें मिल ही नहीं पा रही हो जाती, तो मैंने कहा कसूरी मेथी ही डाल देते हैं। तो पहले जो है प्याज के जितना भी मॉइस्चर है उसको मैं ऐसे ही हाथ से मसल करके मिला दे रही हूँ, फिर पानी डाल करके सान रहे हैं। इसका आटा बहुत टाइट नहीं बनता है, हल्का सा सॉफ्ट रहता है, तो बेलने वेलने में आराम रहता है। ज़्यादा कड़ा सान लेंगे तो ये है कि फटता बहुत ज़्यादा है, तो ये कि मुलायम आटा साना है। दस मिनट में इसको रेस्ट करने के बाद जो था बनाने लगे। बीच की क्लिपिंग्स थोड़ी सी शूट नहीं कर पाए थे क्योंकि जो था टेरेस में चले गए थे, उसी में छूट गई थी ऐसे वो क्लिपिंग। तो यहाँ पर जो है पराठे को वही नॉर्मल ढंग से ऐसे सेकते हैं, वैसे ही सेक करते हैं। तो हम जो है घी बहुत ज़्यादा नहीं लगाते हैं, थोड़ा सा हल्का ही ऑयल वगैरह लगा करके बनाते हैं इसको।
तो ये चीज़ें हैं कि देखिए लाइफ में छोटी छोटी सी आदतें अपना करके, चीज़ों को फॉलो करके, और ये कभी मत सोचिए कि हमारी उम्र हो गई है तो अब हम ये चीज़ करने लायक नहीं है। हमेशा इम्प्रूवमेंट करते रहिए अपनी लाइफ स्टाइल में, अपने बेटरमेंट के लिए। तो यहाँ पर दही दे दिया है, उसमें जो है ये काला नमक और जीरा मिला दे रहे हैं और यही इनका नाश्ता रहता है। और ये जो दही के संग अचार नहीं खाया जाता है, कोई भी खट्टा अचार, मिर्चे का अचार खा सकते हो लेकिन आम आम का मत खाइए, क्योंकि दो चीज़ खट्टी हो जाती हैं, वो नुकसान करती है बॉडी में ऐसे। कि मेरा भी पराठा सिक गया है, अब मैं भी ले लेती हूँ, उनको भी दे देते हैं और चाय पी लें, नाश्ता कर लें और उसके बाद थोड़ी देर बाद फिर आपसे मुलाकात करते हैं। चिड़ियों को भी खाना पीना डाल दिया जाए, यहीं पर रखा रहता है। तो ये डिब्बा है, इसी में रखा रहता है। तो शायद इसका ककून करके कुछ बोलते हैं, एग्जैक्टली मुझे नाम नहीं पता है। तो गर्मी भर तो मैं ये वाला दाना डालती हूँ, सर्दी में बजरी डालते तो ये हमारे यहाँ जो लोकल शॉप्स होती हैं, जहाँ पर ये दाल चावल गेहूँ मिलता, जनरल शॉप्स होती हैं, परचून वाली सिंपली कहें तो, वहाँ पर ये खूब आसानी से मिल जाता है। तो एक में पानी भर दिया है और एक में दाना रख दिया है। ये थोड़ी देर बाद देखा तो आकर के पानी बरसने लगा, तो मैंने <laughs> सोचा मैं जो दाना डाली हूँ उसमें पानी भर जाएगा। कितनी सुंदर लग रही है देखिए तार में ये पानी की बूंदें, खूब बादल छाए हैं इस समय। तो इसको उठा करके मैंने इधर किनारे शेड में कर दिया कि कहीं पानी ना भर जाए इसमें। अब जो है वही थोड़ी बहुत सफाई वफाई वाला कार्यक्रम है। सुबह के समय दोस्तों इतना ही रहता है। सुबह के समय थोड़ा मेरे पास खाली समय भी रहता है कि मैं सारे काम आराम से कर लेती हूँ और इसी समय जो है थोड़ा बहुत खाने की भी तैयारी कर देते हैं। तो मेरा कहने का इन शॉर्ट मतलब यही था कि हमेशा इम्प्रूवमेंट करिए। अगर आप इम्प्रूवमेंट करोगे तो आपके बच्चे जो है देखा देखी होता है ना कि मम्मी पापा भी कर रहे हैं तो वो भी अच्छा करने को सीखते हैं। बच्चे सबसे ज़्यादा हम ही लोग से सीखते हैं। तो ऑलवेज़ जो है अपने को इम्प्रूव करते रहिए। कभी ये मत सोचिए कि हम ऐसा कर रहे हैं तो लोग क्या कहेंगे। दोस्तों लोग तो हर चीज़ में आपको <laughs> कहेंगे, अगर आप सोचोगे तो। अगर आप लोगों की परवाह करना छोड़ दोगे तो कोई कुछ नहीं करेगा, कहेगा। ऐसे फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।